हेलो दोस्तों, मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Indian Institute of Stock Market में। और जैसा कि आप जानते हैं कि हम हर दो चार दिन में एक बार usdinr का एनालिसिस का वीडियो अपलोड करते हैं, तो आज के लिए भी जो है मैं आप लोगों के लिए एक शानदार usdinr का एनालिसिस लेके आया हूं। पर पहले हम ये बात कर लेते हैं कि usdinr पर हम एनालिसिस ला क्यों रहे हैं। तो भाई एक चीज़ समझो, हर किसी के पास अधिक पैसा नहीं होता है और उसे सेलिंग भी ट्राई करनी है, उसे बाइंग भी ट्राई करनी है और उसे ये भी देखना है कि क्या मैं मार्केट में प्रॉफिटेबल हो जाऊंगा। उसी के लिए मैं हर बार usdinr का एनालिसिस लेकर के आता हूँ कि भैया हम दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार रुपये में भी अच्छे से काम कर सके। क्योंकि usdinr में जैसा कि आपको पता है कि दो हज़ार का शानदार सा मार्जिन है, जिसमें कि हम चाहें तो इन द मनी की ऑप्शन शॉर्ट कर लें, हम चाहें तो ऑप्शन बाइंग भी कर लें, हम चाहें तो डॉलर का फ्यूचर भी कर लें, सब अपन उसमें कर पाते हैं। इसलिए अपन usdinr के एनालिसिस की बात करते हैं। अब आज जो है अपन usdinr पर चलते हैं सीधा, इधर उधर की बात छोड़ करके। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं usdinr अभी हाल 83.15 के आसपास चल रहा है। जैसा कि हमारी प्रीवियस वीडियो के अनुसार बात हुई थी क्या कि प्राइस जो है वो 83.20 और 83, 82.80, प्राइस जो है वो 83.20 और 82.80 के बीच में फंसेगी, जो कि आपको साफ साफ फंसती दिख रही है। अभी हाल के सिनेरियो के हिसाब से मैं आपको बता देता हूँ कि ना तो ये वाले ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट होते दिख रही है, ना ये वाला सपोर्ट हमें ब्रेकआउट होते दिख रहा है। तो इस वाले सिनेरियो में हमें क्या ध्यान रखना है, अगर हमने पहले अपन बात करते हैं कि पिछले वाली वीडियो में हमने जो ट्रेड प्लान किया था, क्या ट्रेड प्लान किया था अपन, इसके बारे में एक बार देख लेते हैं। तो पिछले वाली वीडियो में जो है अपन ने ये ट्रेड प्लान किया था कि ये जो अपना 83.50 का ऑप्शन है ये अराउंड 16, साढ़े सोलह, सत्रह पैसे के आसपास चल रहा था, जिसको हमें शॉर्ट करना था और बदले में हमें जो है 84.50 की कॉल ऑप्शन बाय कर लेनी थी। अब ये क्यों बाय कर लेनी थी? इन that case अगर मार्केट इधर उधर भी होता तो भी हमारे प्रॉफिट बनाने की संभावना रहती। क्यों? क्योंकि हम अगर हम हेज ले लेते तो हमने क्या कहा था, हम अपोजिट साइड से पुट की एंट्री करेंगे। अब यहाँ से हमें विशेष ध्यान क्या देना है, पहले आपको ये समझना है कि हमें एक जोन फाइंड आउट करनी है। जैसे मैं सोच रहा हूँ कि मैंने एक जोन निकाल लिया है, usdinr का क्या नेचर होता है मैंने नेचर आइडेंटिफाई कर लिया है। आप मेरे साथ एक बार वो नेचर समझो कि क्या नेचर है, फिर अपन आगे की ट्रेड प्लानिंग करते हैं। usdinr का जो नेचर है वो ये बोलता है कि प्राइस जिस भी साइड सडन मोमेंटम करेगी चार दिन ठहरेगी, ये usdinr का नेचर है। अभी हाल के सिनेरियो के हिसाब से ऐसा हमेशा नहीं होता है, मार्केट में एक नेचर चलता है प्राइस का कि 10 दिन जो है वो किसी और प्रकार से चलेगा, फिर 20 दिन वो किसी और प्रकार से चलेगा, फिर 50 दिन वो किसी और तरीके से चलेगा, फिर वापस से वो उस 10 दिन वाले मोमेंटम पे चला जाएगा। अब जो मैंने 10 दिन बोला है वो 10 दिन किसके लिए बोला है कि जो एकदम सडन तेजी होती है, तो सडन तेजी का मोमेंटम जो है वो 10 से 12 दिन के लिए कंटिन्यू होता है, पर बाकी के समय जो है मार्केट एक जोन बना के चलता है। अभी हाल के हिसाब से हमने जो डिसाइड किया है कि 83.20 का और एट्टी, 82.80 का जोन है।
अब यहाँ से आगे की प्लानिंग क्या होनी चाहिए? अगर हमने ये वाला ऑप्शन शॉर्ट कर रखा है तो क्या यहाँ से पुट ऑप्शन की एंट्री होनी चाहिए क्या? अपन इसके ऊपर बात करते हैं। तो सबसे पहले अपन चलते हैं, एक बार प्रीमियम चेक करते हैं कि प्रीमियम चल क्या रहा है। ये एकदम करंट अपडेटेड रेट है, कोई दिक्कत नहीं है, डॉलर में इतना कोई प्रभाव नहीं पड़ता, दो पाँच मिनट से कोई अंतर नहीं आता डॉलर के रेट में। ये मैं डॉलर की सबसे पसंदीदा बात मानता हूँ क्या कि दो पाँच मिनट निकल जाने से डॉलर के रेट पर कोई भी प्रभाव नहीं आता है। तो अब अपन एक बार को बात करते हैं कि यहाँ से 83.50 की जो कॉल ऑप्शन अपन देख के चल रहे थे, अभी हाल के हिसाब से वो लगभग लगभग तेरह पैसे के आसपास आ चुकी है। अपन कौन सी एक्सपायरी की बात कर रहे हैं? सत्ताईस फेब। मैंने आपको क्या कहा था, अगर आपको सेफ खेलना है, एक चीज ध्यान रखना है डॉलर में, अगर हमें सेफ खेलना और अभी भी हमने कोई ट्रेड नहीं किया है तो हमें हमेशा ध्यान रखना है जितना दूर का ऑप्शन हम प्ले करेंगे सेलिंग के पर्सपेक्टिव से उतना अच्छा है। अगर आपको बाइंग के पर्सपेक्टिव से खेलना है तो 29 जनवरी में ट्रेड करना सबसे बेटर रहेगा, पर पहले बाइंग का सिनेरियो तो बन जाए। सबसे पहली चीज तो ये कंफ्यूजन है कि कॉल बाय करें कि पुट बाय करें। तो जो डॉलर की स्थिति और वो जिस रेंज के अंदर फंस गया है, बाइंग करना यहाँ से थोड़ा सा रिस्की है। किन सिनेरियो में इंट्राडे ट्रेड करना है तो अलग बात है, पर ऐसे अगर अपन बाइंग करने जाएंगे तो पोजिशनल बाइंग के हिसाब से थोड़ा सा यहाँ पे अभी मैं मान के चलता हूँ कि रिस्की है। कम से कम आप मान के चलो पाँच छः दिन का और स्टॉपेज है, मतलब यहाँ से भी प्राइस पाँच छः दिन और रुक सकती है। तो अगला एनालिसिस जो मैं लेके आऊँगा वो पाँच छः दिन बाद ही लेके आऊँगा। अब अपन एक बार बात कर लेते हैं, अगर हमें यहाँ से सेलिंग का ही ट्रेड लेना है तो हम कौन कौन से ट्रेड यहाँ से बना सकते हैं। सबसे पहला कि ये जो कॉल ऑप्शन की अपन बात कर रहे थे 83.50 की कॉल ऑप्शन, ये भी अपनी होल्डिंग पर्सपेक्टिव से मूव कर रही है। जब हमने इसे प्रीवियसली देखा था, जब हमने प्रीवियस एनालिसिस में बात करी थी तो ये चल रही थी अराउंड सत्रह पैसे, सत्रह पैसे के आसपास हम इसे शॉर्ट करने का व्यू बनाया था। अभी हाल तेरह पैसे के आसपास चल रही है। तो क्या अब हमें यहाँ से पुट साइड के ट्रेड डाल देने चाहिए? तो एक बार का चार्ट का सिनेरियो देख के लगता है कि अगर आज शाम को पाँच बजे के आसपास तक भी ये सिनेरियो ऐसा ही रहता है, और सिर्फ आज शाम को नहीं कल मॉर्निंग में भी अगर डॉलर इसी जोन के आसपास ठहरता है, इस जोन को होल्ड रखता है, तो बिल्कुल यहाँ से हमें एट्टी टू पिचहत्तर के और एट्टी टू पचास के पुट ऑप्शंस पर 29 फरवरी में ट्रेड बनाना चाहिए, ताकि हमारा ट्रेड, भाई हम कोई बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी काम नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ और सिर्फ अपने ट्रेड को अब आयरन कॉन्डोर में ले जा रहे हैं। अब हम क्या कर रहे हैं, यहाँ से आयरन कॉन्डोर का ट्रेड एक्टिव करेंगे। कब? आज नहीं करेंगे, आज नहीं करेंगे, आज की क्लोजिंग हमें ऐसे ही चाहिए। और अगर कल दिन में साढ़े बारह बजे तक, एक बजे तक, दो बजे तक अगर डॉलर यही टिकेगा एट्टी थ्री बीस के आसपास, तो जाकर के हम पुट के ट्रेड्स एक्टिव करेंगे, और वो भी शुरुआत हम एट्टी टू पचास से करेंगे, क्योंकि अभी भी मुझे जो सिनेरियो नजर आता है कि जब तक ये ट्रेंड लाइन टूटती है प्राइस यहाँ पर होल्ड करेगी, दिखाएगी कि चल रही है, और नीचे की साइड एक पुश मार सकती है, तब हमें कॉल्स के साथ और एग्रेसिव आना पड़ेगा। तो इस चीज़ का हमें थोड़ा सा ध्यान बना के चलना है। अभी भी आप यहाँ से एक्स्ट्राऑर्डिनरी तेजी की उम्मीद नहीं कर सकते, कम से कम अगले छः सात दिन। ये सिनेरियो हो सकता है कि प्राइस ऐसा स्ट्रक्चर बना के आगे वाले मोमेंटम को करे, तो अभी हाल के लिए प्राइस जो है इसी जोन के अंदर में टिकनी चाहिए। अब क्या प्रीमियम है, क्या प्रीमियम के सिनेरियो अपन एक बार ये चेक कर लेते हैं। ये तो जो है सोलह पैसे के आसपास था, तेरह पैसे आ चुका है। अब पुट पे हमने किसकी बात करी, एट्टी टू पचास की। तो एक बार एट्टी टू पचास के प्रीमियम हम चेक करते हैं। अब जो एट्टी टू पचास का प्रीमियम आ रहा है वो अराउंड अराउंड पाँच पैसे के आसपास आ रहा है, तो खराब प्रीमियम बिल्कुल भी नहीं है। इसके अलावा मैं आपको एक तरीका और बताता हूँ जिससे कि आप रिसेंट में अगर तेजी से प्रॉफिट जनरेट करना चाहते हैं तो क्या हमें ध्यान देना चाहिए। तो जैसा कि अभी आपने समझा कि अपन 83.50 से एक बार पहले मैं आपको बता देता हूं कि अपन क्या क्या strategy प्लान कर रहे हैं और फिर उस हिसाब से अपन कैसे वर्किंग करेंगे, अपन इसकी बात कर लेते हैं। तो जैसा कि आपने अभी हाल समझा है क्या कि हम क्या कर रहे हैं, अभी हाल सबसे पहले हम 83.50 की कॉल ऑप्शन पर शॉर्ट बैठे हुए थे, को कितने पैसे से, 17 पैसे से, ठीक है। और उसके बाद वो अभी हाल चल रही है 12 पैसे 50 टिक। अब यहां से हमें आगे क्या ध्यान रखना है कि अभी अपन जो सिनेरियो देख रहे हैं वो ये देख रहे हैं कि अब मैं चाहता हूं कि मैं यहां से क्या करूं, एक साइमल्टेनियसली पुट साइड का ट्रेड एक्टिव करूं। क्यों? क्योंकि मुझे प्राइस ऊपर में होल्ड दिख रही है, नीचे आती नहीं दिख रही है। जो डॉलर की स्थिति बन रही है वो कैसी बन रही है, इस वाले जोन में ऐसे होते हुए इस जगह पर नीचे डिप मार के और यहाँ होल्ड कर रहा है। अब इस वाले जोन को होल्ड कर रहा है, इस वाले कैंडल के नीचे आने को तैयार नहीं है। तो उस वाले केस में हमें क्या करना चाहिए, प्री अज्यूम करते हुए एक सेफ साइड की 82.50 की पुट ऑप्शन 29 फरवरी में ट्रेड कर देनी चाहिए अपोजिट साइड से। तो क्या होगा, हमारा व्यू भी स्ट्रांग है क्या नीचे की तरफ, हमारा व्यू अभी भी नीचे की तरफ बराबर बना हुआ है। तो जो हमारा नीचे की तरफ व्यू बना हुआ है और ये जो 82.50 की पुट ऑप्शन है उसकी क्या स्थिति चल रही है कि वो अराउंड 5 पैसे के आसपास चल रहा है। अब इससे क्या बेनिफिट निकल के आएगा कि अगर हम सही भी होते हैं, अगर हम सपोज सही भी हो जाते हैं तो ये क्या होगी, ज़्यादा से ज़्यादा 5 की 8 पहुंचेगी, 9 पहुंचेगी। इस बीच हमारी ये वाली भी कितनी पहुंच जाएगी, सोलह सत्रह पैसे से कहाँ पहुंच चुकी होगी, 6 पैसे, 7 पैसे। तो उसमें क्या होगा, जो ये 6-7 पैसे पहुंचेगी तो हमारी जो आयरन कॉन्टूर बनेगी वो अपने आप ही स्टेबल हो जाएगी। किन सिनेरियो में, जब प्राइस इस वाले जोन के अंदर में और मोमेंटम करती चलेगी तो हमारे पास एडिशनल प्रीमियम इकट्ठा होगा। जो हमने डेल्टा नेगेटिव ट्रेड बनाया यहाँ से आयरन कॉन्टूर का, वो हमें प्ले कर जाएगा। और इसको बेचने का कारण ये है कि इन that case अगर प्राइस ऊपर की तरफ और चलते चली जाती है तो इसमें से जब हम बाहर निकलेंगे हमारे कॉस्ट पर, तो तब तक ये वाली पुट हमें कुछ दे चुकी होगी, तो हमें इतना खड़ेगा नहीं। और क्या होगा, साइमल्टेनियसली हम पुट ऑप्शन को और पास लेके आएंगे। जो 82.50 पे हम बैठे हैं इसको हम 82.75 करने में बिल्कुल भी देरी नहीं करेंगे। इतना सिनेरियो अभी हमें ध्यान रख के चलना है। अब अपन बात कर लेते हैं कि अगर हमें 29 जनवरी तक ही पैसा कमाना है तो हम क्या सिनेरियो लेके चलेंगे। अब अपन इसकी बात एक बार कर लेते हैं। तो जो ये आपके सामने जो है अभी हाल 29 जनवरी के प्रीमियम आ चुके हैं। अब 29 जनवरी में अभी हाल एट द मनी पर जो है 10-10 पैसे लगभग लगभग 83 12.5 का प्राइस है और 83 12.5 पर 10 पैसे और 5 पैसे का सिनेरियो चल रहा है। मैं आपको बता देता हूं, आप यहाँ पर आयरन फ्लाई डिप्लॉय कर दो और आराम से इस जोन के अंदर में प्राइस होल्ड करेगी। यही अपन मान के चल रहे हैं कि नीचे में तो 83 भी डिफिकल्ट दिखाई दे रहा है, तो आप चाहो तो 83 पर 12.5 पर आयरन फ्लाई डिप्लॉय कर सकते हो इस 29 तारीख का और आराम से ट्रेड को होल्ड करो। जैसे ही आपको 1% 2% का भी रिटर्न आ जाए आपके डिप्लॉयड कैपिटल पर, आप टेस्ट करके और एग्जिट कर सकते हो। अब इसमें ध्यान रखने वाली बात क्या है, इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि मैं सिर्फ आपको एक लर्निंग पर्सपेक्टिव समझा रहा हूं कि अगर हमें 29 तारीख तक प्रॉफिट जनरेट करना है तो कैसे हम मार्केट को देखेंगे? अगर हमें 27 फरवरी तक प्रॉफिट को जनरेट करना है तो किन सिनेरियो में हम मार्केट को देखेंगे, इस वाले पर्सपेक्टिव से मैं आपसे बात कर रहा हूँ। अब इसके बाद बीच में हमें और भी बहुत सारी एक्सपायरीज मिलेगी और थोड़ा सा भी अगर डॉलर डिप करेगा एट्टी टू अस्सी तक तो usdinr पर कवर्ड कॉल की strategy कैसे एक्टिव करनी है, मैं इसकी भी आपसे बात करूंगा। तो आप मेरा बिल्कुल ये usdinr का एनालिसिस देखना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि ये usdinr का एनालिसिस बहुत ही कमाल का एनालिसिस है जो कि हम आपके लिए हर दो तीन दिन में एक बार करते हैं। और अगर हमें कुछ चेंज नजर आता है तो हम आपको पहले से इत्तला करते हैं कि भाई देखो यहाँ यहाँ ऐसे ऐसे सिनेरियो बन रहे हैं। तो बिल्कुल आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इसी प्रकार के शानदार usdinr के एनालिसिस मिलते रहें। और अगर आपने अभी तक अपना डीमेट अकाउंट नहीं खुलवाया है तो आप जाके डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक प्रोवाइड है, आप जाके अपना डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और इस प्रकार के और शानदार लर्निंग कंटेंट के लिए जीरो से हंड्रेड परसेंट तक stock मार्केट को सीखने के लिए इस चैनल के साथ आपको बिल्कुल जुड़ जाना है। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।